Hello friends, C language सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं हमारा लेक्चर 16 का पार्ट टू, जिसमें हम देखेंगे Structure in C language. हम पिछले वीडियो में यानी लेक्चर 16 के पार्ट वन में ऑलरेडी Structure के बारे में पढ़ चुके हैं। हमने पढ़ा था कि Structure क्या होता है। हमने देखा था कि Structure एक तरीका है जिससे हम वेरिएबल्स की ग्रुपिंग कर सकते हैं। एरे और Structure में थोड़ा सा कंपैरिजन करें तो array is a collection of similar elements, जबकि Structure में एलिमेंट्स डिसिमिलर भी हो सकते हैं। यानी ये एक ऐसा ग्रुप है जिसमें वेरिएबल्स अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, जबकि एरे में सारे वेरिएबल्स एक ही टाइप के होते थे। Structure बना के आप एक नया डेटा टाइप क्रिएट कर लेते हैं और ये सब बातें हम पिछले पार्ट में देख चुके हैं। तो जिन्होंने पिछला पार्ट नहीं देखा है वो लोग पहले पार्ट वन जरूर देख लें। तो आइए आज हम सेकंड पार्ट में एक और एग्जाम्पल देखते हैं Structure का और उसकी कोडिंग करते हैं। मान लीजिए मुझे कोई प्रोजेक्ट बनाना है और उसमें मुझे बुक की इंफॉर्मेशन रखनी है, like library management system project बनाना है और मुझे उसमें बुक की इंफॉर्मेशन रखनी है। अब बुक एक ऐसी इंफॉर्मेशन है जिसमें कलेक्शन ऑफ डेटा है। बुक का आईडी होगा, बुक का टाइटल होगा, बुक का प्राइस होगा और सो मैनी इंफॉर्मेशंस। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन क्या कोई ऐसा वेरिएबल हम बना सकते हैं जिसमें स्टोर कर सकें? यानी हमारे पास जो प्रिमिटिव डेटा टाइप है इंट, कैर, फ्लोट, डबल, इनकी मदद से बनने वाला वेरिएबल, कोई भी वेरिएबल, क्या ये पूरी बुक की इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकता है? नहीं कर सकता, क्योंकि सभी वेरिएबल में एक ही इंफॉर्मेशन आएगी। लेकिन हम चाहें तो बुक की इंफॉर्मेशन को पीसेस में ब्रेक कर सकते हैं, यानी बुक आईडी एक इंफॉर्मेशन है, टाइटल दूसरी इंफॉर्मेशन, ऐसे करके पूरी बुक की इंफॉर्मेशन को कई पीस में ब्रेक कर सकते हैं और एक एक पीस को एक एक वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं। लेकिन इस तरीके से काम करने का मतलब यह है कि हमने बुक की इंफॉर्मेशन को स्कैटर कर दिया, तितर बितर कर दिया, अब वो एक सिंगल यूनिट की तरह नहीं है। तो एक बड़े प्रोजेक्ट में जहां बहुत सारे वेरिएबल्स होंगे, ये समझना, पता करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि कितने वेरिएबल्स हैं जो एक चीज की इंफॉर्मेशन रख रहे हैं। ये दस वेरिएबल हैं जो बुक की इंफॉर्मेशन रख रहे हैं, ये पांच वेरिएबल हैं जो स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन रख रहे हैं। कैसे, इतना आसान नहीं होगा उसको मैनेज करना और भी उसमें बहुत सारी दिक्कतें जाएंगी। तो हम चाहते हैं कि उसकी पूरी एक सिंगल यूनिट बना लें और ऐसा करने के लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, देखिए हम लोग एक Structure बनाने वाले हैं। Structure बनाने का तरीका था स्ट्रक्ट कीवर्ड लिखना और बुक की इंफॉर्मेशन रखनी है। तो मैं बुक नाम का एक नया डेटा टाइप बनाने जा रहा हूँ। बुक डेटा टाइप में मैं कुछ इंफॉर्मेशन रख लेता हूँ, जैसे बुक आईडी, टाइटल रखने के लिए एक एरे बना लेता हूँ, टाइटल साइज ले लेता हूँ ट्वेंटी, और एक फ्लोट टाइप का पॉइंटर बना, फ्लोट टाइप का वेरिएबल बना लेता हूँ प्राइस। तो इस तरीके से मैं तीन वेरिएबल्स बना रहा हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा भी बना सकते हैं। ये हमारा एक डेटा टाइप बनके तैयार हो चुका है। अब बुक एक ऐसा डेटा टाइप है जिसकी मदद से बना वेरिएबल कंटेन करेगा तीन variables, book ID, title, price. तो मैंने मेन फंक्शन बनाया जिसमें बुक टाइप का एक वेरिएबल बनाता हूं b1। तो b1 क्या है? B1 एक वेरिएबल है जिसके अंदर तीन चीजें होंगी। मैं एक बार फिर यहां पर आपको ड्रॉ करके बताता हूं कि ये कैसे होता है। सबसे पहले b1 को जो मेमोरी मिलेगी उसकी बात करते हैं। लेट से ये वो मेमोरी है जो b1 को मिलने वाली है। ओके, इसके अंदर तीन चीजें होंगी, एक बुक आईडी, दूसरा टाइटल नाम का एरे, तीसरा प्राइस। ठीक है, तो बुक आईडी, बुक आईडी क्या है? पहला वेरिएबल, इसको हम बोलेंगे मेंबर वेरिएबल, ये पहला वाला वेरिएबल है। फिर हमारे पास दूसरा वेरिएबल है टाइटल, ये टाइटल भी क्या है? मेंबर वेरिएबल, ये एक्चुअल में एक एरे है। और तीसरा वेरिएबल है प्राइस। तो जब आपने b1 नाम का वेरिएबल बनाया तो एक्चुअल में मेमोरी के अंदर ऐसे एक वेरिएबल क्रिएट हो गया जिसके अंदर तीन वेरिएबल्स मौजूद हैं। अब मैं चाहता हूं बुक में इनपुट करूं, डेटा लाऊं, तो मुझे यूजर से डेटा लेना है। आज मैं इस काम को करने के लिए एक फंक्शन यूज करना चाह रहा हूं। मैं एक इनपुट नाम का फंक्शन कॉल करता हूं, ये हम अभी बनाएंगे, और ये फंक्शन बुक की वैल्यू इनपुट करके रिटर्न कर देगा, जिसको मैं b1 में असाइन कर दूंगा। तो इस फंक्शन को डिफाइन करते हैं। सबसे पहले ये फंक्शन का नेचर क्या है, देखिए ये खाली पैरेंथेसिस देखकर आप बता सकते हैं कि ये फंक्शन टेक्स नथिंग नेचर का है, और जो कुछ भी इनपुट रिटर्न कर रहा है वो b1 में असाइन हो रहा है, ये समझकर हम बोल सकते हैं कि रिटर्न समथिंग नेचर का है, यानी टेक्स नथिंग रिटर्न समथिंग। अब जो इनपुट फंक्शन रिटर्न कर रहा है वो b1 में जा रहा है, तो मुझे बताइए जरा b1 का टाइप क्या है। b1 का टाइप बुक है, b1 का टाइप बुक है। जैसे बुक आईडी का टाइप पूछूंगा तो आप बोलेंगे इंट है, टाइटल ये प्राइस का टाइप पूछूंगा तो फ्लोट बोलेंगे, टाइटल का टाइप पूछूंगा तो आप कैर बोलेंगे, वैसे ही b1 का टाइप पूछूंगा तो आप बोलेंगे बुक।
तो अगर B1 में वैल्यू स्टोर हो रही है जो इनपुट रिटर्न कर रहा है, तो definitely input function book type की वैल्यू ही रिटर्न कर रहा हो। तो रिटर्न टाइप भी हमें क्या लिखना पड़ेगा, हमें लिखना पड़ेगा बुक। आप ध्यान रखिए, जब भी आप डेटा टाइप लिख रहे हैं जो Structure की मदद से बना है, उसके हर इस्तेमाल पे आपको लिखना पड़ता है स्ट्रक्ट, इसलिए मैंने पहले स्ट्रक्ट लिखा है फिर बुक लिखा है। अब मैंने इनपुट फंक्शन नाम लिखा इनपुट और पैरेंथेसिस खाली रखे, इसकी कोडिंग। यहां पर मैं एक और वेरिएबल बना रहा हूं स्ट्रक्ट बुक बी, और यूजर से वैल्यूज एंटर करने को कहता हूं, enter book ID, title and price. और स्कैनएफ की मदद से पहले तो बुक आईडी इनपुट करा लेता हूं, percent D address of B dot book ID. हमने पिछले लेक्चर में समझा था कि मेंबर्स को एक्सेस करने के लिए डॉट ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हैं। गेट्स फंक्शन यूज कर रहा हूं मैं स्ट्रिंग के लिए, तो मैंने लिखा b dot title, scanf use किया फ्लोट वैल्यू के लिए और यहां पे लिख दिया हमने address of b dot price. और ये हमने इनपुट ले लिया है। अब हमारे पास b के अंदर वो डेटा है जो मैं b1 में पहुंचाना चाहता हूं, तो मैं रिटर्न करूंगा b की वैल्यू। तो ये b की वैल्यू जो रिटर्न हुई, जिसमें अभी डेटा आ चुका है, वो वैल्यू कॉपी हो जाएगी b1 में। तो इस तरीके से हमने देखा कि एक फंक्शन कैसे Structure रिटर्न कर पाता है। फिर एक और फंक्शन हम लोग यहाँ पर बनाते हैं डिस्प्ले, और इसमें मैं b1 पास कर रहा हूं। आप देखिए ये फंक्शन नाम से समझ में आ रहा है, b1 की वैल्यू प्रिंट करेगा। इस फंक्शन में हम नेचर समझें फंक्शन का, क्योंकि वैल्यू पास हो रही है, हम कहेंगे टेक समथिंग रिटर्न्स नथिंग, क्योंकि ये कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा है। तो इसके बाद गेट सी लिख देता हूं। ओके, अब मैं इस फंक्शन को बनाता हूं। तो फंक्शन को कैसे बनाऊंगा, वॉइड डिस्प्ले, और इसमें लेकिन एक आर्ग्यूमेंट रिसीव हो रहा है, तो फॉर्मल आर्ग्यूमेंट होगा बुक टाइप का, कुछ भी नाम रख लें, बी रख लेता हूं। तो ये हमने फंक्शन बनाया, इसमें क्या होगा, बी में डेटा आ चुका है, b1 का डेटा कॉपी होके यहां से b1 की वैल्यू पास हुई थी और बी में रिसीव हो गई। तो अब मुझे क्या करना है, बी की वैल्यू को सिर्फ प्रिंट कराना है, तो मैं लिखूंगा printf बुक आईडी की वैल्यू प्रिंट कराना है, बैकस्लैश एन, मैं लिखता हूँ percent D percent S percent F और लिखता हूँ B dot book ID, B dot title, B dot price. ये हमारा डिस्प्ले फंक्शन भी बनके तैयार हो गया है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, जब आप इनपुट कराते हैं तो स्कैनएफ चलने के बाद जो डेटा इनपुट हुआ होगा, राइट, स्कैनएफ ना कीबोर्ड से डायरेक्टली डेटा नहीं लेता, इनपुट बफर बीच में होता है, तो कीबोर्ड का डेटा पहले इनपुट बफर में जाता है, फिर स्कैनएफ इनपुट बफर से वो डेटा फेच करता है। अब क्या होता है कई बार कि इस, ये जो इनपुट बफर है ये खाली नहीं होता, तो क्या होता है स्कैनएफ जैसे ही आपने चलाया तो वो इनपुट बफर में देखेगा कि इनपुट बफर खाली है क्या। अगर खाली है तो वो किसी फंक्शन को कॉल करेगा जिसके कारण कीबोर्ड से डेटा एंटर हो पाता है। इसलिए जब भी स्कैनएफ लिखते हैं तो आप कीबोर्ड से डेटा एंटर कर पाते हैं, क्योंकि स्कैनएफ को हमेशा डेटा बफर से उठाना है और बफर खाली मिलता है उसे। लेकिन अगर बफर खाली ना मिले, भरा हुआ मिले, तो क्या होगा कि वो नया इनपुट कीबोर्ड से लेने की परमिशन ही नहीं देगा। अभी आप देखिएगा, मैं इस प्रोग्राम को रन करके बताता हूँ। ये क्लियर स्क्रीन नहीं लिखा है इसलिए पुराना दिख रहा है। आ, अभी हम पुराने को इग्नोर करते हैं, या फिर मैं नीचे देखिए आप हंड्रेड लिखा हुआ है, हम्म, हंड्रेड मैंने क्या लिख दिया, बुक आईडी। अब मैं टाइटल लिखना चाह रहा हूँ तो कुछ भी मैंने लिख दिया सी, लेकिन वो सी को नहीं ले पा रहा है। नहीं ले पा रहा है, उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि वो गेट्स फंक्शन जब चल रहा है, स्कैनएफ तो बढ़िया चल रहा है, लेकिन जब गेट्स फंक्शन चल रहा है, गेट्स और स्कैनएफ दोनों का ही काम इनपुट बफर से डेटा लेना है, ना कि डायरेक्टली कीबोर्ड से। तो गेट्स फंक्शन जब इनपुट बफर को देख रहा है तो उसे वो भरा हुआ मिल रहा है, भरा हुआ मिल रहा है तो फ्रेश इनपुट वो नहीं मांगेगा कीबोर्ड से, तो इसलिए कीबोर्ड से आप वैल्यू एंटर नहीं कर पा रहे हो। तो जो डेटा रखा हुआ है इनपुट बफर में वो टाइटल में चला गया है और उसके बाद ये स्कैनएफ चल रहा है। मतलब आपने देखा कि जब आपने हंड्रेड लिख दिया और फिर एंटर किया, अभी रिवाइंड करके देख लीजिएगा, हंड्रेड लिखा उसके बाद एंटर किया तो मैंने सी लिखा था, सी लिखा था इसलिए कि ये स्कैनएफ चल रहा था, गेट्स नहीं, गेट्स चल गया, गेट्स चल चुका है, पर गेट्स के चलने पर मैं इनपुट नहीं कर पाया क्योंकि उस समय इनपुट बफर खाली नहीं था। अभी स्कैनएफ चला तो इनपुट बफर फिर से खाली हो चुका है गेट्स की वजह से, क्योंकि उससे पहले गेट्स चल चुका है, उसने इनपुट बफर से डेटा ले लिया था। तो स्कैनएफ आपको परमिशन दे रहा है कि ठीक है आप डेटा इनपुट करो।
अब लेकिन ये जो हमें तो पता नहीं चल रहा कि स्कैनएफ चल रहा है, हम तो उम्मीद कर रहे हैं कि गेट्स चल रहा है। तो जो स्कैनएफ चल रहा है वो डेटा प्राइस नाम के वेरिएबल में स्टोर करेगा। तो सी जब मैंने स्टोर सी जब एंटर किया तो मैं प्राइस नाम के वेरिएबल में स्टोर किया। अब सी तो फ्लोट टाइप की वैल्यू है नहीं, इसलिए जो आउटपुट दे रहा है वो 0.00 इस तरीके से दे रहा है। अभी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, अगर हम बहुत डेप्थ में ना जाएं तो आप इतना समझिए कि जो गेट्स फंक्शन चल रहा है इसको बफर खाली मिलना चाहिए, तब तो ये फ्रेश इनपुट की परमिशन देगा। तो इसके लिए एक फंक्शन होता है एफ फ्लश, जिसमें हम पास करते हैं एस टी डी I N, ठीक है। ये जो एस टी डी I N है ये एक इनपुट बफर को डिनोट करने वाला सिंबल है, आइडेंटिफायर है, जो S T D I dot H header file में डिक्लेयर्ड है, इसलिए आपको इस हेडर फाइल को इंक्लूड करना पड़ेगा S T S T D I O dot H. Okay, अब हम इस प्रोग्राम को चला के देखते हैं। अच्छा, मैं एक काम और कर देता हूँ कि इसमें क्लियर स्क्रीन और लगा देता हूँ ताकि पुराना कंटेंट इरेज हो जाए। अब इसको रन करते हैं। देखिए एंटर बुक, अभी भी मैंने प्राइस की स्पेलिंग सही नहीं करी है। ओके, 101 टाइटल है ड्रिलिंग सी और प्राइस है 345.56। ओके ओके फाइन। अब ये तो आपको मालूम है फ्लोट वेरिएबल में वैल्यू एग्जैक्टली स्टोर नहीं हो पाती है, इसलिए 345.559998 दिखा रहा है। लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पे बुक आईडी दिख रहा है, टाइटल दिख रहा है, प्राइस दिख रहा है, जो हम प्रिंट कराना चाह रहे थे करा पा रहे हैं। तो आपने देखा कि किस तरीके से हमने यहाँ पर एक फंक्शन बनाया जो takes nothing return something nature का है, वो फंक्शन Structure रिटर्न कर रहा है, और एक और फंक्शन बनाया जो Structure एज एन आर्ग्यूमेंट ले रहा है। तो दोनों तरह की वैरायटी हमने यहाँ पर देखी। हमने Structure को यूज करना समझा एक और एग्जांपल से, जो पार्ट वन में हम एक एग्जांपल डेट का अलग से देख चुके हैं, एक एग्जांपल ये हो गया। तो आई होप आपको Structure समझ में आ रहा होगा। अब यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे Like करेंगे, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल है तो आप दूसरों से शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको इस तरह की वीडियोस की ज़रूरत है। मेरे पास जो फीडबैक्स आए हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं बहुत अच्छा पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैं ये ज़रूर कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों की, लोगों को इन वीडियोस की ज़रूरत है। कई ऐसी सिटीज़ हैं इंडिया में या इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जहाँ पर लोगों को आ, अच्छी पढ़ाई उपलब्ध नहीं हो पा रही है, लेकिन उनमें काबिलियत है, तो उन लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए।
तो ये वीडियो कैसे पहुंचेगा? तो आप इसको अगर फेसबुक वॉल पे पोस्ट कर देंगे और शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के बीच में, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक स्प्रेड होगा और इस तरह से स्प्रेड होने पर कई लोग इसको देख पाएंगे। तो अगर आपको पसंद आया है तो आप सिर्फ देख के इसको बंद ना कर दीजिए, इसको शेयर ज़रूर करिए ताकि ये शेयर करने के बाद बहुत लोगों तक पहुंचेगा। यही मेरा उद्देश्य है। और अगर आप मेरे दूसरे चैनल्स को भी देखना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट MySirG.com पे जाइए और वहाँ पे आपको दूसरे चैनल्स के लिंक्स भी मिल जाएंगे। और आप इस चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा ताकि आपको और भी वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। Thank you.